नमस्कार, स्वागत है आपका IndiaTV देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं प्राची पाराशर। IndiaTV संवाद लगातार जारी है। एक एक करके उत्तर प्रदेश के तमाम नेता हमारे मंच से जुड़ रहे हैं, जिनके जरिए आप जान रहे हैं 2024 से ठीक पहले आखिर कैसा है उत्तर प्रदेश का ये सियासी पारा और किस तरीके से अलग-अलग राजनीतिक दल आने वाले चुनाव की तैयारियों में जुटे हुए हैं। कहते हैं जिसके होंगे जाट उसकी उतनी होगी ठाट, और उत्तर प्रदेश की राजनीति भी इस जाति के इर्द गिर्द घूमती हुई नजर आ रही है। जो सियासी पारा है या जो सियासी पिच है वो जाटों के इर्द गिर्द बुनने की कोशिश भी की जा रही है। खासकर जाटलैंड कहे जाने वाले पश्चिमी उत्तर प्रदेश में तो इसकी झलक देखने को मिलती है। अपने इस सेशन में आइए चर्चा करेंगे और जानेंगे कि आखिर 2024 में जाट किसके होने वाले हैं और इसके लिए दो बेहद खास मेहमान इस वक्त मेरे साथ मंच पर मौजूद हैं। मेरे साथ हैं फतेहपुर सीकरी से भारतीय जनता पार्टी के सांसद, 2019 में सबसे ज्यादा मार्जिन से जीतने वाले और बीजेपी के किसान मोर्चा के अध्यक्ष rajkumar chahar साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। समाजवादी पार्टी से मेरे साथ हैं विधान परिषद में leader of opposition doctor sanjay lathar, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। मैं राजकुमार जी आप ही के साथ शुरुआत करने जा रही हूं। 2024 में किसके होंगे जाट? सबसे ज्यादा परेशान आपको यही जाति करती है, सबसे ज्यादा परेशान आपको इनके मुद्दे ही करते हैं।
जाट नेता के रूप में बुलाया है यहाँ?
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, लेकिन पश्चिमी उत्तर प्रदेश पर चर्चा करनी है।
हाँ, मैं देखिए, मैं मैं आपको बता दूं, जाति के सब्जेक्ट पे आप बातचीत कर रहे हैं, लेकिन देश के प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी, उनका एक वाक्य है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास। तो जाति के इर्द गिर्द की राजनीति न हम सोचते हैं न करते हैं। रही बात एक बिरादरी के बारे में पार्टिकुलर करने की, तो जाट जाति किसान समाज से आती है और किसान कोई एक जाति नहीं है, किसान एक वर्ग है बड़ा। जो माननीय मोदी जी ने कहा भी कि देश में इस समय चार जातियां हैं, एक गरीब, एक युवा, एक महिलाएं और एक किसान। तो जाट बिरादरी किसान समाज से आती है। तो मैं तो समझता हूं कि आज देश भर का किसान, कोई पश्चिमी यूपी नहीं, कोई ब्रज नहीं, हरियाणा नहीं, पूरे देश का किसान समाज, उसमें कोई भी बिरादरी आती हो, सब भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं और देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के साथ।
लेकिन आपको चुनावों में पश्चिमी उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है।
कभी नहीं करना पड़ता। पश्चिमी उत्तर प्रदेश और ब्रज का जो बेल्ट है किसानों की, वहां पर हमेशा से आप रिजल्ट उठा के देख लीजिए, जो जाति के नाम पर राजनीति करने वाली पार्टियां हैं वो हमेशा पीछे रही हैं और भारतीय जनता पार्टी जो विचारधारा की राजनीति करने का काम करती है वो हमेशा आगे रही है। ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश के आप रिजल्ट्स को उठा के देख लीजिए, चाहे विधानसभा के चुनाव हों चाहे लोकसभा के चुनाव हों, क्या पश्चिम, क्या ब्रज, क्या समूचे उत्तर प्रदेश का कोना कोना, क्या देश का कोना कोना, सभी भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं। सभी देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में विश्वास करते हैं।
हम्म। डॉक्टर संजय जी, सबका साथ सबका विश्वास इस मूल मंत्र के साथ भारतीय जनता पार्टी लेकर चल रही है। 2024 में 80 में से 80 सीटें जीतने का लक्ष्य है और विश्वास है कि आप बेशक कितना भी किसानों का मुद्दा उठाइए या ये बताइए कि किसान बहुत परेशान है इस सरकार में, लेकिन किसान इनके साथ हैं और इनके साथ ही रहेंगे।
किसान कभी भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं था। जितना नुकसान किसान को भारतीय जनता पार्टी ने पहुंचाया है, इतना आजादी के बाद किसी भी पार्टी की सरकार ने नहीं पहुंचाया। किसान को बर्बाद करने में आपके सामने आया, आप थोड़ी देर पहले जाति का नाम ले रहे थे, जाट जाति का। दुर्भाग्य है जब किसान आंदोलन करता है, जब तीन काले कानून आते हैं और भारतीय जनता पार्टी जिसका स्वरूप ही उद्योगपतियों की पार्टी है, पूंजीपतियों की पार्टी है, वो पूंजीपतियों के लिए तीन काले कानून ले आते हैं। और जब किसान सड़क पर उतर के एक साल तक आंदोलन करते हैं और एक हजार किसान शहीद भी हो जाते हैं गर्मी में, सर्दी में, बारिश में, तब भारतीय जनता पार्टी उन्हें जाट कहने लगती है। आज इस सरकार के खिलाफ अगर सबसे ज्यादा कोई लड़ा है तो किसान है, और उसमें सबसे ज्यादा लड़ने वाला जाट भी है। और सबसे ज्यादा नुकसान इन्होंने किसान को ही पहुंचाया। ये पूंजीपतियों की पार्टी है। आप जानते हैं, मुद्दा था देश में चुनाव से पहले, मुद्दा था कि किसान का कर्जा माफ किया जाए। किसान पर 10 लाख करोड़ रुपए का कर्जा हो गया, 10 लाख करोड़ रुपए का कर्जा उद्योगपतियों का माफ कर दिया, और किसान को क्या मिला? पूंजीपतियों की तरफ से इन्होंने लॉलीपॉप दिया, और लॉलीपॉप भी क्या कि किसान निधि 40-50 हजार करोड़ रुपए में किसान को बहका दिया। मुद्दा था किसान के कर्जा माफी का। और जिस तरह से काले कानून भारतीय जनता पार्टी लेके आई और जिस तरीके से किसानों ने सड़क पर उतरकर इनको औकात दिखाई और काले कानून वापस लेने पड़े। और आज भी, आज भी उत्तर प्रदेश में तीनों काले कानूनों में से एक काला कानून जो मंडी का कानून था, जब केंद्र की सरकार ने काले कानून बनाए तो उत्तर प्रदेश की सरकार ने भी जल्दबाजी में वैसा ही कानून उत्तर प्रदेश के विधानमंडल से पास करवाया जो आज भी लागू है, उल्टा नहीं लिया गया। ये किसान विरोधी सरकार है और ये इनका असली चेहरा है, ये किसानों के विरोधी हैं और जाट के भी विरोधी।
जब किसान इतने परेशान हैं, मैं आ रही हूं चाहर जी आपके पास, जब किसान इतना परेशान है तो वो परेशानी चुनावों में रिफ्लेक्ट क्यों नहीं करती है? 2019 के चुनाव ले लीजिए, विधानसभा चुनाव के नतीजे ले लीजिए आप उत्तर प्रदेश के, क्यों फिर भारतीय जनता पार्टी आपको पिछाड़कर आगे निकल रही है?
ऐसी बात नहीं है। समाजवादी पार्टी को बड़ी भारी संख्या में वोट मिला। वो ठीक है कि अगर हमें तीन लाख वोट और आ गए होते तो आज हमारी सरकार होती। हम वोट के मुकाबले में इनके पास खड़े थे। ऐसा नहीं है किसानों ने वोट नहीं दिया। किसानों ने वोट नहीं दिया तो किसने समाजवादी पार्टी को वोट दिया था? आरएलडी को वोट दिया था। किसान समाजवादी पार्टी और आरएलडी के साथ हमेशा से हैं और हमेशा रहेंगे।
चाहर जी अब जवाब दीजिए।
देखिए, मैं <clears throat> सबसे पहले तो ये कहना चाहूंगा कि बहुत शालीनता से, बिना किसी की औकात और इस पर चर्चा, मतलब औकात वौकात जैसे शब्दों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। लाठर जी हमारे बड़े अच्छे मित्र भी हैं, लेकिन हम भी जब भी बातचीत करें तो संयमता का परिचय दें। समाजवादी पार्टी की सरकार नहीं बनी तो उसकी बौखलाहट इस टीवी के चैनल पे निकालने की भी आवश्यकता नहीं है। मैं ये कहना चाहूंगा कि जिनके बारे में आप जो चर्चा कर रहे हैं, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, देश के 11 करोड़ किसानों के खाते में 6000 रुपए सालाना भेजना, उनके खाद के लिए, उनके बीज के लिए, उनकी जरूरत की चीजों के लिए। आज तक देश की आजादी के बाद देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से पहले किसी ने चवन्नी किसानों के खाते में भेजी हो तो समाजवादी पार्टी, कांग्रेस पार्टी, जितनी भी ये परिवारवादी पार्टियां हैं, एक उदाहरण देके बताएं। दूसरा मैं ये कहना चाहता हूं कि आप किसान आंदोलन की बात करते हैं, किसान आंदोलन में आप कह रहे हैं किसान मारे गए। लाल किले पर किसानों के नाम पर जिन लोगों ने अराजकता फैलाने का काम किया, भारत को पूरे दुनिया में बदनाम करने की कोशिश की, लेकिन देश के गृह मंत्री और देश के प्रधानमंत्री जी ने लाठी तक चार्ज नहीं किया, किसान के नाम पर कर रहे थे, भेष किसान का रख लिया था। किसानों के मन में भ्रम फैलाना, किसानों के मन में यह पैदा करना कि ये काले कानून थे। आजादी के बाद सभी सेक्टर में रिफॉर्म्स आए, फार्मिंग सेक्टर में कभी रिफॉर्म्स नहीं आए गए। पहली बार देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी किसानों के जीवन में चिंता करते हुए आगे बढ़े, रिफॉर्म्स लाए, अच्छे कानूनों को परिवारवादी पार्टियों ने, कम्युनिस्ट पार्टियों ने मिलकर एक ऐसा वातावरण देश के अंदर पैदा किया, जब तक किसान समझ पाता तब तक किसान के कंधे पे बंदूक रख दी। किसान, आज मैं इस मंच के माध्यम से, IndiaTV के मंच पे आपने बुलाया, मैं आज मैं आपको बताना चाहता हूं, आने वाले समय में जिन आंदोलन जिन आंदोलन के द्वारा, क्योंकि प्रधानमंत्री जी ने किसानों का सम्मान किया, Nation फर्स्ट के नारे को देखते हुए उन्होंने अपने कदम को पीछे लिया, लेकिन वो काले कानून न तब थे न काले कानून वो आज हैं। वो किसानों की जिंदगी में बदलाव लाने वाले थे। जो देश के पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह, एक मिनट, मैं मेरी बात सुन लीजिए, मेरी पूरी बात सुन लीजिए।
नहीं, आप विपक्ष पर तो आरोप चाहर जी लगा देते हैं। ए, बस एक सेकंड, मेरा सवाल इसमें ऐड कर लीजिए।
देश के पूर्व प्रधानमंत्री जी,
आप विपक्ष पर तो आरोप लगा देते हैं चाहर जी, लेकिन आप किसानों को समझाने में नाकामयाब तो रहे ना। ये तो आपकी जिम्मेदारी थी कि आप इनके हित के लिए अगर कोई कानून ला रहे हैं तो आप समझाएंगे ना उनको।
देखिए किसान किसान जो है, देखिए किसान बहुत भोली कौम है, किसान बहुत सीधी कौम है। किसान के मन में जब तक किसान किसान कैसे पढ़ेगा ड्राफ्टिंग में क्या है, किसान को क्या पता उन कानून के अंदर क्या है। और जब किसान जब तक समझ पाया, जब तक देश के विपक्षी घटिया गठबंधनों ने मिलकर उनके ऊपर आरोप लगाना शुरू कर दिया और उनको काले कानून कह कहकर कह कहकर एक एक झूठ को अगर सौ बार झूठ बोला जाता है तो लोग समझते हैं पता नहीं क्या है, एक भ्रम पैदा करके किया। किसान रेल मोदी जी ने चलवाई, किसान सम्मान निधि मोदी जी ने दी, किसानों के लिए सॉइल हेल्थ कार्ड देने का काम मोदी जी ने किया, किसानों के लिए ऊर्जादाता बनाने का काम मोदी जी ने किया, सही शहद के द्वारा मीठी क्रांति करके मोदी जी ने देने का काम किया। किसानों के लिए लगातार लगातार उनके जीवन में बदलाव लाने के लिए मोदी जी निरंतर काम कर रहे हैं। अभी भी आपने देखा होगा international year of the millets, मोटे अनाज को बढ़ावा देकर जिससे किसानों को लाभ मिल सके, उनकी आय बढ़ सके, वो देने का काम मोदी जी ने किया। आज पूरी दुनिया में बाजरा से लेकर जितने भी मिलेट्स हमारे हैं उनकी मांग, मेरी पूरी बात सुन लीजिए प्लीज, मेरी पूरी बात सुन लीजिए।
ठीक है चाहर जी, लेकिन सरकार आपकी है, देखिए सरकार आपकी है तो ये जिम्मेदारी तो आपकी होगी ना कि आप किसानों को समझाएंगे, आप किसानों को बताएंगे।
दूसरा, नहीं नहीं गिना, देखिए मैं कह रहा हूं किसानों के लाभ
अब विपक्ष के सामने इतना अगर भला कानून है, अगर वो किसानों के भलाई के लिए आप लेकर आ रहे हैं, विपक्ष के सामने आप हथियार डाल देंगे, इतनी कमजोर तो आपकी सरकार नहीं है।
हथियार कभी नहीं डाले। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का कोई भी कदम उठता है तो देश की जनता के 140 करोड़ देशवासियों के हित के लिए उठता है। अगर कदम आगे बढ़ाने होंगे तो आगे भी बढ़ाएंगे और पीछे भी बढ़ाने होंगे तो पीछे भी लाएंगे, लेकिन देश हित पहले है, ये प्रायोरिटी है, Nation फर्स्ट, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास।
ठीक, ठीक है, हम्म,
और मैं कहना चाहता हूं कि एक भी व्यक्ति उस पूरे आंदोलन में न कहीं पुलिस की गोली चली, न किसी के ऊपर लाठीचार्ज हुआ। और मध्य प्रदेश के अंदर जब दिग्विजय सिंह जी की सरकार थी कांग्रेस पार्टी की, तो आप याद करके देखिए सत्रह किसानों की हत्या चौराहे पर कर दी गई थी, वो आंदोलन कर रहे थे।
ठीक है लाठर जी, हम्म,
समाजवादी पार्टी के शासनकाल में राम भक्तों पर किस प्रकार गोलियां चलाई गई, कौन भूल सकता है इन बातों को।
ठीक है लाठर जी, अब आरोप ये है आप लोगों पर कि आप बरगलाते हैं।
आज परिवारवादी और भ्रष्टाचारी पार्टियां एक होकर ठगबंधन करने का काम कर रहे हैं।
ठीक है चाहर जी, आप जो है बरगलाने का काम करते हैं, खासकर किसान वर्ग।
मैंने, मैं सबसे पहले भाई rajkumar chahar जी की बात का जवाब देना चाहता हूं। इन्होंने कहा कि दस योजनाओं का नाम गिनाया कि प्रधानमंत्री जी ने ये योजना चलाई, किसानों के लिए काम किया। अभी आप सांसद हैं, दस दिन पहले स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट आई है, किसानों से संबंधित, कृषि से संबंधित स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट आई है, जिस रिपोर्ट में कहा गया है जिन योजनाओं का आपने नाम गिनाया, पांच साल में इन, इनकी सरकार ने, भाजपा की सरकार ने पांच साल में एक लाख करोड़ रुपया, एक लाख करोड़ रुपया सरेंडर कर दिया। घोषणा की थी इन योजनाओं में किसानों पर खर्च करने की, और दस दिन पहले की रिपोर्ट है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने इन्हीं योजनाओं का एक लाख करोड़ रुपया वापस कर दिया, किसानों को नहीं दिया, किसानों को खर्च नहीं किया। योजनाएं केवल ढकोसला हैं, योजनाएं सिर्फ भाषण देने के लिए हैं। और ये रिकॉर्ड है स्टैंडिंग कमेटी की इक्यानवीं रिपोर्ट जो ये कहती है कि एक लाख करोड़ रुपया वापस किए। ये पहली घटना नहीं है, ये हमेशा किसानों के साथ ऐसे ही छल करते हैं। उत्तर प्रदेश में जब योगी जी की पहली सरकार आई तो इन्होंने घोषणा की विधानसभा में कि हम उनतालीस हजार करोड़ रुपया किसानों का माफ करेंगे, लेकिन ऐसा कानून, ऐसे हथकंडे, ऐसे तरीके अपनाए कि इक्कीस हजार करोड़ रुपए वापस ले लिया। मैंने विधान परिषद में मुद्दा उठाया था कि उनतालीस हजार करोड़ में से घोषणा उनतालीस हजार करोड़ की हुई और इक्कीस हजार करोड़ रुपया आपने वो कहां खर्च किया, किसानों का वो पैसा कहां गया। ये घोषणा किसानों करते हैं और किसानों को लॉलीपॉप दिखाते हैं, किसानों की बात करते हैं और वो पैसा डाइवर्ट करके दूसरे खर्चों में करके किसानों को बर्बाद करने का।
ये तो सम्मान निधि देने की बात करते हैं। समाजवादी पार्टी ने अपने शासनकाल में किसानों के लिए ऐसा क्या करके दिखा दिया था जिससे आपको ये लग रहा है कि आप बेहतर हैं इनकी सरकार से?
सब मुलायम सिंह यादव जी की और akhilesh yadav जी की सरकार किसानों की सरकार थी। हमारी सरकार का सत्तर परसेंट, साठ परसेंट बजट, साठ से सत्तर परसेंट बजट किसान और गांवों पर खर्च होता था, किसानों की खुशहाली पर खर्च होता था। आज इन्होंने खाद के ऊपर, आप देखिए, खाद, यूरिया खाद और डीएपी खाद का कट्टा बोरा पचास किलो का था। सब्सिडी घटाना तो इनके सब्सिडी घटाने के लिए किसान के साथ धोखा किया, पहले पांच किलो चुरा लिया और अभी एक महीना पहले पैंतालीस किलो से चालीस किलो कर दिया, अब चुरा लिया दस किलो। किसान के खाते में से, किसान के थैले में से दस किलो यूरिया चुरा लिया। जब यूरिया कम हो जाएगा तो पैदावार कम होगी और किसान बर्बाद होगा। यही नहीं रुके, जो यूरिया के अंदर पैंतालीस परसेंट नाइट्रोजन होता था, नाइट्रोजन ही मेन यूरिया होता है, बहका के सल्फर कोटेड के नाम पर पैंतालीस परसेंट सैंतीस परसेंट कर दिया। ये ऐसी चोरी करते हैं, ऐसी चोरी करते हैं जो किसान को बर्बाद करने का काम करती है। ये घनघोर विरोधी भाजपा सरकार किसान विरोधी सरकार है।
चाहर जी, आरोप तो akhilesh yadav भी लगाते हैं कि सबसे भ्रष्टाचार वाली सरकार भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, ये तो किसानों के हक पर भी डाका डालती है।
देखिए क्या है, जिन्होंने अपने जीवन में भ्रष्टाचार ही किया हो, भ्रष्टाचार के अलावा जिनकी कोई वरीयता ही नहीं रही हो, भ्रष्टाचार करना, बेटे को मुख्यमंत्री बना दो, भतीजे के सांसद बना दो, दूसरे भाई को एमपी बना दो, भाई की बेटी को एमएलसी बना दो और बेटे की पत्नी को एमपी बना दो, ये परिवारवादी जो भ्रष्टाचार है ना, जो हमेशा भ्रष्टाचार की कल्पना में जीते हैं, उनको सब अपने जैसे नजर आते हैं। एक दूसरा मैं ये कहना चाहता हूं, मैं व्यक्तिगत टिप्पणी किसी पर सामान्यतः करता नहीं हूं। आदरणीय मुलायम सिंह यादव जी का सब सम्मान करते हैं, आदरणीय पीएम साहब ने भी हमेशा उनका सम्मान किया, मोदी जी ने, अब तो वो दुनिया में नहीं है, लेकिन वो एक अलग प्रकार के नेता थे, वो चले गए, लेकिन वो उनकी समय की भी समाजवादी पार्टी नहीं बची। ये जो आरोप लगा रहे हैं, पहले तो मैं, आपने भी बड़ा अच्छा प्रश्न किया कि आप बताइए आपकी सरकार ने क्या किया किसानों के लिए। तेईस हजार करोड़ का बजट हुआ करता था 2014 से पहले केंद्र का, तेईस हजार करोड़ का। आज बजट कितना है किसानों का, कृषि का, कृषि कल्याण का? एक लाख पैंतालीस हजार करोड़।
एक लाख करोड़ रुपए सरेंडर हुआ या नहीं हुआ ये बताइए।
एक बात, दूसरी बात मैं ये कहना चाह रहा हूं, ये यूरिया की जो बात करते हैं, फिफ्टी परसेंट का अनुदान आज भी किसानों को यूरिया में देने का काम केंद्र की मोदी जी की सरकार कर रही है।
स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट है या नहीं है?
नीम कोटेड यूरिया देकर लोगों को यूरिया मुहैया कराने का काम किया है। किसान की पीठ पर बोरी लाद के न किसान को जाना पड़े।
दस किलो चोरी हुआ या नहीं हुआ?
नैनो, मेरी बात पूरी सुनिए, मैंने आपको टोका नहीं है, शालीनता से मेरी बात सुनिए, मैंने आपको बीच में टोका नहीं है। जो आपको बोलना है बोलिएगा, मेरे बीच में मत बोलिएगा। तेईस हजार करोड़ का बजट हुआ करता था कांग्रेस पार्टी के शासनकाल में, आज एक लाख पैंतीस पैंतालीस हजार करोड़ का बजट है। एक लाख करोड़ का एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए किया गया है। दूसरा, जो यूरिया की अभी बात कर रहे थे, मैं यहां जितने लोग बैठे हैं पुराने पन्ने उठा के देख लें, पत्रकार मित्र भी बैठे हैं, यूरिया और डीएपी के लिए किसान मारामारी होती थी, सोसाइटी पे जाते थे, लाठियां खाते थे समाजवादी पार्टी की सरकार में। कितने किसान धरना देते थे दिनों रात, हमने भी धरने दिए हैं, लाठियां खाई हैं अपनी पीठों पर। किसान आपके द्वारा किया हुआ जाति को भूल नहीं सकता। आज किसान की जिंदगी में बदलाव आ रहा है, आज किसान के लिए नई नई चीजें प्रधानमंत्री जी करके दे रहे हैं।
नहीं, लेकिन उनकी बात का जवाब तो दे दीजिए, चोरी हुई कि नहीं हुई है?
और दूसरा, दूसरा मैं ये कहना चाहता हूं, आज देश का किसान उन्नति की ओर अग्रसर है। कांग्रेस पार्टी लंबे समय तक नारा लगाती रही गरीबी हटाने का। आज पच्चीस हजार करोड़, पच्चीस करोड़ लोग गरीबी रेखा से ऊपर गए हैं।
नहीं, उन्होंने जो मुद्दा उठाया है, चाहर जी एक मिनट, देखिए विपक्ष में है लाठर जी, तो आपसे सवाल पूछने का अधिकार तो उनका है।
जितने भी गरीब हैं उनको गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत डायरेक्ट देने का काम कर रहे हैं।
उन्होंने जो मुद्दा उठाया है, कह रहे हैं चोरी हो रही है, किसानों के हक पर डाका डाला जा रहा है, उस पर तो जवाब देंगे ना।
एक्चुअली में मैंने आपसे जवाब दे दिया, जिन्होंने डाके ही डाले हैं, जिन्होंने चोरियां ही करी हैं, उनको लगता है अच्छा इसमें चोरी हो सकती है, इसमें डाका डल सकता है, शायद उन्होंने भी ऐसा ही किया होगा। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की एक लाइन है, न खाऊंगा न खाने दूंगा। इसीलिए ये लोग सब बरगलाए घूम रहे हैं, इनको खाने को मिल नहीं रहा और भविष्य में भी कभी इनकी संभावनाएं नहीं है।
अच्छा, जाटों जाटों को साधने की कोशिश तो आप भी कर रहे हैं, अब आरएलडी आपके साथ है, कितना दे पाएंगे उनको या क्या कुछ बातचीत हो रही है सीटों को लेकर?
मैं देखिए, जाट और किसान एक है, किसान के अंदर ही जाट है और किसान को जितना बर्बाद भारतीय जनता पार्टी ने किया, किसान को क्या चाहिए? दाम। जो किसान फसल पैदा करता है तो फसल का दाम चाहिए। दाम दो साल से, चुनाव से पहले मजबूरी थी गन्ने का भाव बढ़ाना, पिछले दो साल से गन्ने का एक रुपया भाव नहीं बढ़ाया। डीजल का भाव बढ़ गया, खाद का भाव बढ़ गया, मजदूरी बढ़ गई, किसान की लागत दुगनी हो गई, लेकिन किसान का एक रुपया भाव नहीं बढ़ा, किसान की आमदनी कैसे दुगनी होगी? अभी आप कह रहे थे कि हमने किसान का ये कर दिया। जब किसान के भाव बढ़ाने की बात आती है, ऐसी हालात पैदा हुई कि यूक्रेन युद्ध के बाद गेहूं की कीमत बढ़ेगी, लेकिन जब गेहूं की कीमत बढ़ने लगी, बाहर से डिमांड आने लगी, तो उसके निर्यात पर पाबंदी लगा दी। ऐसा मौका आया कि चावल की कीमत बढ़ेगी। जब चावल की कीमत बाहर से डिमांड आई, चावल के ऊपर पाबंदी लगा दी ताकि किसान का भाव ना बढ़े।
ठीक,
अभी नहीं, मैं मेरी बात सुन लीजिए प्लीज। अभी चीनी के ऊपर गन्ने का भाव नहीं बढ़ाया, गन्ने का भाव बढ़ जाए, चीनी का भाव ना बढ़ जाए। गन्ने से जो इथेनॉल बनता था, इथेनॉल जब अगर चीनी का इथेनॉल बनेगा तो किसान को फायदा होगा। हमने हमने ये योजना चलाई थी पहले से, इथेनॉल के ऊपर पाबंदी लगा दी कि सीधा गन्ने से इथेनॉल नहीं बनेगा। ये हर तरीका की वो योजना बनाते हैं जिस योजना से किसान का भाव ना मिले, किसान बर्बाद हो जाए। और चुनाव में चाहे जाट हो चाहे किसान हो, चौबीस के चुनाव में किसान इनको सबक सिखाएंगे।
नहीं, अगर जाट आपके साथ हैं तो देखिए आप पर तो कितने गंभीर आरोप लगे, उपराष्ट्रपति का अपमान हुआ तो कहा आपने जाट का अपमान कर दिया, आप आरएलडी को अपने साथ लेकर आए हैं, कितनी सीटें उन्हें दीजिएगा ये भी तो नहीं बता रहे।
देखिए देखिए अपमान, एक बात बता दूं मैं आपको, झुका हुआ जाट, टूटी हुई खाट और घिसा हुआ घिसा हुआ बाट, घिसा हुआ बाट, घिसा हुआ बाट, घिसा हुआ बाट।
मैं ऑब्जेक्शन करूंगा, ये गलत बात बोल रहे हो आप, एक जाति का अपमान कर रहे हो, झुका हुआ जात। नहीं नहीं, गलत बात, गलत बात।
अगर कोई जाट, अगर कोई झुक जाता है किसी शासक के सामने अगर खाट टूट जाती है, अगर
नहीं नहीं, मैं
नहीं, लेकिन आप तो पद का भी
बाट किलो से
मैं इस
सम्मान नहीं रख रहे
अपने वजन से कम हो जाए,
बारे में
ना लाठर जी, आप तो पद का
अपने वजन से कम
उनकी बात
भी सम्मान नहीं रख रहे।
हो जाए,
सबसे
पूरी हो जाए तो मैं
वजन
बड़ा सवाल तो यही
बोलूंगा।
से कम हो जाए, उसको जाट अपना नहीं मानते, उसको जाट अपना नहीं मानते।
है कि आप पद का सम्मान भी नहीं रखते। आप राजनीति में, आप राजनीति में इतना डूब गए हैं कि आप पद का भी सम्मान नहीं रखते। संवैधानिक पद क्या है इस देश का?
संवैधानिक पद जा, जाट जाट मैडम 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 सुन लीजिए, सुन लीजिए, जाट लोकतंत्र, जाट पंचायत में मिमिक्री, मैं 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 बता रहा हूं, मेरी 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 सुन लीजिए, मिमिक्री और कार्टून कभी बेइज्जती का संबंध नहीं रहा।
अगर उस संवैधानिक पद का सम्मान नहीं रखेंगे, उस संवैधानिक पद का सम्मान नहीं रखेंगे तो आपसे सवाल तो पूछे जाएंगे ना। कभी आप मिमिक्री करेंगे, कभी आप मिमिक्री करेंगे, कभी आप पर्सनल टिप्पणी करेंगे, ये भी तो, ये भी तो याद रखेंगे ना आप। हम्म।
मुलायम सिंह यादव जी ने मिमिक्री करने वाले की जान बचाई थी उसका इलाज करा के। akhilesh yadav जी ने अपने सभी कार्टूनों की किताब छपवा के लोगों को दिखाई थी।
अरे सर,
और इनसे
अब मुझे
संवैधानिक पद की बात कर रही हूं मैं, मैं संवैधानिक पद की बात कर रही हूं।
अपने विरोध को सुनना चाहिए, इसको विरोध संवैधानिक पद पर मैं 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 मैं, मैं इसका जवाब दे रहा हूं।
मेरे पास, मैं संवैधानिक पद की बात कर रही हूं कि जो व्यक्ति संवैधानिक पद पर बैठा है कम से कम उसका तो सम्मान करेंगे।
आ, मेरी बात मेरी मेरी बात सुन
मेरे पास समय इतना ही है लाठर जी, बहुत छोटा सा जवाब दीजिएगा चाहर जी,
मुझे
लीजिए।
मेरे पास बस
मुझे
आपने मुझे
इतना ही समय है, मेरे
शालीनता से
आपने मुझे कहा है तो आप मेरी बात सुन लीजिए।
पास बस इतना ही समय है, जल्दी से। मैंने आपकी
देखिए, बहुत
मैं मैं मेरी मैं, मेरी बात सुन लीजिए।
बात सुन ली सर, बहुत छोटा सा जवाब। मैंने सुन ली लाठर जी, मैंने आपकी बात सुन ली, मैंने आपकी बात सुन ली।
मैं मैं कि, किसान जाट नहीं, आपने आपने जाट की बात की, जाट लोकतांत्रिक है।
आपने दो बार मेरा, मेरे सवाल को टाल दिया। आप बताइए ना जयंत चौधरी को कितनी सीटें दे रहे हैं, जाटों का इतना सम्मान है तो।
मैं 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 बता रहा हूं आपको, जाट लोकतांत्रिक है और हमेशा लोकतांत्रिक मूल्यों की कदर करता है।
हाँ
जाट में पंचायत सुन, मेरे पंचायत व्यवस्था है।
ठीक है, जवाब दीजिए जल्दी से चाहर जी, मेरे पास समय की कमी है लाठर जी, मेरे पास समय की कमी है, समय बस मेरे पास इतना ही है।
पं, पंचायत में अगर पंच, अगर पंचायत पंचायत में किसी को उठाकर नहीं हटाया जाता, डेढ़
बहुत जल्दी से चाहर जी, रुक जाइए अब लाठर जी प्लीज, ठीक है,
मैं बोल लूं भैया,
सौ सांसदों को निलंबन करना कभी
हाँ रुक जाइए लाठर
मैं
लोकतांत्रिक नहीं हो सकता।
जी, अब रुक जाइए, थोड़ा सा रुक जाइए, बहुत छोटा जवाब दीजिएगा सर, मेरे पास समय की कमी है।
मैं अपनी बात रख दूं? हाँ, छोटा सा ही दूंगा, बस दो मिनट इतना तो दीजिए जितना इन्होंने प्रश्न किए उनका जवाब मैं दे पाऊं। सबसे पहले तो उन्होंने प्रश्न उठाया कि किसान को फसल के दाम नहीं मिल रहे साहब, ये इनका कहना है। आप रेशो उठा के देख लीजिए, कोई भी विद्वान आदमी रेशो उठा के दे सक, देख सकता है। एमएसपी को किसी भी फसल की, चाहे खरीफ की हो चाहे रबी की हो, 50% से लेके 100% तक एमएसपी को बढ़ाने का काम देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट, स्वामीनाथन आयोग कितने बड़े एक जानकार थे किसानों के बारे में, जिन्होंने एक आयोग बना, आयोग की रिपोर्ट पेश की गई।
हम्म
मनमोहन सिंह जी की सरकार थी केंद्र में कांग्रेस की, और स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट उनके टेबल के नीचे धूल फांकती रही जो किसानों के हित के लिए लाई गई थी। स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्टों को लागू करने का काम सबसे पहले देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया किसानों के हित के लिए।
ठीक
अब मैं आना चाहता हूं, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है जो मैं कहना चाहता हूं, छोटे से मैं कहूंगा, आप चिंता मत करिए।
सर, बहुत छोटे में कहिएगा, मेरे पास समय समाप्त हो रहा है। हाँ
मैं जाति के विषय पर बात नहीं करता कभी जिंदगी में। देश के उपराष्ट्रपति संवैधानिक पद है, संवैधानिक पद पर बैठे हुए व्यक्ति आदरणीय धनखड़ साहब, उनके जो झुका हुआ ये बोल रहे हैं, आपने देखा होगा उनका शारीरिक स्ट्रक्चर, उम्र के किस पड़ाव पर वो हैं। गांव में अगर कोई बुजुर्ग ऐसे झुक जाए तो उसे झुका, झुका हुआ जाट बोलोगे, उसका अपमान करोगे।
मैं मैं
उस पर
मेरी बात पूरी
मैं उनके
राजनीति भी तो आपने की है
करिए, पूरी
शरीर पर नहीं कह
ना,
बात सुनिए मेरी।
रहा हूं मैं, मैं शरीर पर
आपने
ये आप
नहीं कह रहा हूं,
राजनीति उस पर भी की है,
शब्द नहीं बोल सकते, आपको
मैं शरीर को लेकर नहीं कह रहा
आपने राजनीति तो आपने
जाट बिरादरी से भी
हूं, मैं
भी की है ना।
माफी मांगनी पड़ेगी।
शरीर को लेकर नहीं कह रहा हूं, मैं शरीर को नहीं शासन के प्रति झुका हुआ कह रहा हूं।
दूसरी बात, दूसरी बात, मेरी बात पूरी होने दीजिए, मैं बोलता नहीं आपके बीच में।
मेरे, मेरे पास चाहर जी, मैं आपको बीच में रोक रही हूँ, चाहर जी मैं आपको बीच में रोक रही हूँ।
मैं, मैंने दो मिनट, एक मिनट मेरी पूरी बात सुन लीजिए। नहीं नहीं, मेरी पूरी बात सुन लीजिए।
देखिए जाट को तो आप भी बीच में लेकर आए ना, आपने भी उपराष्ट्रपति की जाति बताई, आपने भी उस पर, आपने भी उस पर राजनीति करने की कोशिश की।
दूसरा, दूसरा ये है मिमिक्री, एक मिनट, ए, ए, एक मिनट रुकिए। कभी राजनीति भारतीय जनता पार्टी जाति को लेकर नहीं करती। जो जातियों के आधार पर पार्टियां हैं उनका चल ही जीवन जातियों से रहा है, वो करते होंगे राजनीति जाति की।
ठीक है सर, अब मुझे खत्म करना है बहुत जल्दी से सर, मैंने आपको बहुत सारा समय दे दिया, समय मेरे पास इतना ही है।
हम तो सुन लीजिए, नहीं एक, एक मिनट मेरी पूरी बात प्लीज, नहीं नहीं जल्दी नहीं, प्रश्न बहुत गंभीर है। अच्छा आधी मिनट में मैं अपनी बात पूरी करता हूं।
हाँ
देश के उपराष्ट्रपति संवैधानिक पद, उनकी मिमिक्री पार्लियामेंट के गेट पर बैठकर विपक्षी घमंडिया गठबंधन के सांसद, एक मिनट आप बात नहीं पूरी होने दे रहे।
ठीक
अब हमारी भी सुन
सर, मेरे पास समय इतना ही है ना,
अरे सुनिए ना, समय है,
लीजिए, हमारी भी
मेरे पास इतना ही समय
हमने भी आधा घंटा
सुन ली, हमारी भी
है।
इंतजार किया है आपका।
सुन लीजिए अगर इनकी सुन रही है तो।
ठीक है,
उनके ऊपर राजीव गांधी कांग्रेस पार्टी का नेता, एक मिमिक्री हो रही है संवैधानिक पद पर बैठे हुए व्यक्ति की और वीडियो बनाता है।
हम्म,
अरे ये तो गांव में छोटे छोटे लुच्चे लफंगे भी नहीं करते हैं इस काम को जो कांग्रेस पार्टी के और विपक्षी
मैं, मैं,
लेकिन इस पर जमकर
सांसदों ने किया है इस तरह की हरकत
मैं एक
सियासत आप लोगों ने भी की।
करने का काम।
बात का
लाठर जी रोकिए, मेरे पास समय सिर्फ इतना
माफ नहीं करेगा देश,
एक
ही था, मेरे पास
पूरी जनता देख
मिनट जवाब देना,
समय बस इतना ही था।
रही है, देश की
मैं
बहुत बहुत शुक्रिया चाहर जी, बस हो गया।
जनता जानती है आपने उपराष्ट्रपति, महामहिम उपराष्ट्रपति जी के पद का अपमान किया है।
बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए। चाहर जी समय बस इतना ही था।
लोकतंत्र की
बहुत बहुत
आपको देश की
लोक
शुक्रिया, आप देखते रहिए IndiaTV
जनता माफ नहीं करेगी,
जाट हमेशा,
संवाद।
किसी कीमत पर माफ नहीं करेगी आपको देश की जनता।
जाट हमेशा पंचायत व्यवस्था को मानता है, पंचायत में किसी को उठने नहीं दिया जाता।